अंगद और साहिबा हुए लवशुदा आखे हुई चार, चड़ा प्यार का खुमार स्टापलस के सीरियल तेरी मेरी डोरिया में साहिबा और अंगद की ये डोरिया मजबूत होती नजर आ रही है तब ही तो देखे कैसे दोनों एक दूसरे में खो गए है और जुड़ गई है इनके प्यार की डोरी बैमोका है साहिबा के जन दिन का और ऐसे में अंगद ने साहिबा के लिए ब्लैन की है ये बहुते बाटी जो कि है सर्प्राइज और ये सर्प्राइज पाकर साहिबा काफी खुश है मैं उन्हें तो लगा था कि अंगद को उनका जन दिन याद ही नहीं लेकिन इतना बड़ा सर्प्राइज पाकर आज साहिबा फूले नहीं समा रही साहिबा का बिर्थडे तो अंगद ने सब प्रिपै किया सर्प्राइज पार्टी रखी और फाइनली केक वगएरा कटा उसके बीच में बहुत सारी चीज़े हुई जो और देखी तो उन्हें जादा मजा आएगा बहुत मुशक्कत के साथ अंगद यहां तक पहुँच पाया है कि यह डांस करने को रेडी हो जाए हाँ तो बिल्कुली अनेक्सपेक्टेड था मतलब मेरे लिए सर्प्राइज ही था मुझे तो लगा था कि अंगद को पता ही नहीं है कि मेरा बर्डे है तो वो घर आके जब देखा कि इतना अच्छे से सब कुछ डेकुरेटर है और इतना कुछ है केक है ड्रेस है सब है तो अच्छा लगा तो भई पूरे परिवार वाले इस बर्डे पाटी में शामिल है लेकिन प्यार के रंग में अगर कोई रंग गया है तो वो हैं अंगद और साहिबा तब ही तो देखें कैसे अंगद आज साहिबा पर अपना प्यार लोटा रहा है और साहिबा भी खो गई हैं अंगद की बा प्रियाँ ग्रियाँ गुण कर सिर्वेदिक ए्याईगर। प्रियांगदर साहिबा को तो पता ही नहीं कि वो एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं लेकिन जल्द ही होगा प्यार का एहसास कि अंगदर को खुद नहीं पता है कि अंगदर को खुद नहीं पता है कि ही इस सम्वेर फॉलिंग फॉर साइबा बट उन्हें ऐसा लग रहा है कि यह एक ऐसा रिलेशन्शिप है जो फ्रेंडली है एक दूसरे के करना चाहते हैं यह वाला कमफर्ट जोन आ गया है लेकिन ही इस नॉट फुली अवेर कि ही इस इन लव पतलब एक दूसरे के लिए कंसर्ण है केर है समझते है और साथ में टाइम स्पेन करना अच्छा रगता है बट उसके आगे तो दिमाग में नहीं आया है अभी भई आप दोनों के प्यार के इजहार का इंतजार तो पूरे दर्शक कर रहे है लेकिन ट्विस्ट वो किसी का इंतजार नहीं करता और देखिए कैसी ट्विस्ट ने इस बोधे पार्टी में भी एंट्री कर ली है वो भी सिम्रन के जरीए असल में सिम्रन साहिबा से बात कर रही रही होती है कि तभी उसे रियलाइज होता है कि उसका लॉकेट गुम गिया है जिसमें उसकी मां की तस्वीर है बस फिर क्या अंगत साहिबा और सभी लोग उस लॉकेट को ढूणने में जुड़ गए उस लॉकेट के साथ तो बहुती अच्छा ट्विस्ट और एक लंबी कहानी जुड़ी हुई है जो हम सस्वेंस तो नहीं खोल सकते लेकिन उस लॉकेट के पीछे बहुत बड़ा ड्रामा होने वाला है जो हमें तो बता है लेकिन आपको नहीं बताएंगे अच्छी आप बताएं ना बताएं लेकिन सास बहुर बीटिया को सब पता है कि सिमरन का कनेक्शन ब्रार परिवार से है और वो किसी और की नहीं यानि अंगत की सौतेली बेहन तो देखना होगा जब इस रास का खुलासा सभी घरवालों के सामने होगा तो रिष्टों में क अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्स्क्योसिफ कंटेंट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो ज़रूर करें नाम तो आप से जानते ही हैं सास बहु और पेटिया